हेलो प्यारे बच्चों, नमस्कार। सभी प्यारे बच्चों को गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी? एक बार बता दीजिए कि आवाज़ की क्वालिटी और वीडियो की क्वालिटी सब चीज़ ठीक है, और आप सब प्यारे बच्चे कैसे हैं फटाफट से एक बार आप लोग कमेंट करके बता दीजिए। जैसे प्यारे बच्चों आपको पता है कि आज की जो क्लास है, आज की क्लास में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, तो क्लास ट्वेल्थ का हिंदी और हिंदी का जो चैप्टर नाइन है प्रगीत और समाज, इसका सारांश हमने पढ़ रखा है, लेखक परिचय हमने पढ़ रखा है। अब बारी आता है इसका ऑब्जेक्टिव करने का। तो आज की क्लास में हम लोग क्लास ट्वेल्थ हिंदी का जो चैप्टर नाइन है प्रगीत और समाज, इसके काफी महत्वपूर्ण पचास Objective Question को हम लोग करने वाले हैं, जो आपके फाइनल board परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट होगा। यानी जो भी क्वेश्चन आएगा इस चैप्टर से तो इसी वीडियो में से आएगा, ये आपको ध्यान में रखना है। तो जितने भी सारे बच्चे हैं फटाफट से एक बार वीडियो को शेयर कीजिए, सेशन को शेयर कीजिए और जल्दी जल्दी क्लास ज्वाइन कीजिए। और प्यारे बच्चों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे दबा दीजिएगा और लाइक नहीं किए हैं लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। इतना करना आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और प्यारे बच्चों व्हाट्सअप ग्रुप में आपको ज्वाइन हो जाना है। व्हाट्सअप ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए नंबर नोट कीजिए मेरा nine one three five seven four two zero two four, ठीक है। आप इस पे मैसेज कीजिए और जल्दी से जल्दी आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, ये आप सभी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो जल्दी जल्दी आप लोग क्या कीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप को आप ज्वाइन कर लीजिए। और आज प्यारे बच्चों आपको पता है कि हिंदी की क्लास होगी और आपको पता है कि अगर आप चार सौ निन्यानवे वाला कोर्स नहीं लिए हैं, जिसमें आपको क्या मिलेगा, ऑल सब्जेक्ट का, यानी सभी विषय का chapter wise objective plus objective plus guess प्रश्न प्लस पी वाई क्यू, ठीक है, पी वाई क्यू, ठीक है। तो अगर आप ये चाहते हैं तो यहाँ पे एक नंबर लिख देते हैं हम, नंबर क्या है, बासठ निन्यानवे चौबीस नवासी पैंतीस, ठीक है। आप इस पे संपर्क करके फटाफट से पीडीएफ और नोट्स को आप प्राप्त कर सकते हैं। ये आप सभी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्योंकि आपका जो एग्जाम है वो प्यारे बच्चे क्या है, नजदीक आ चुका है और नोट्स लेके आप लोग फटाफट से तैयारी में लग जाइए। तो चलिए पहले नंबर क्वेश्चन से शुरू करते हैं। सभी बच्चे रेडी हैं, एक बार बोलिएगा। चलिए पहला नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि जनयुग पत्रिका के संपादक कौन रहे थे, जो कि 2024 के एग्जाम में आपके पूछा गया था इस चैप्टर से, ठीक है। 2024 के एग्जाम में पूछा गया था कि जनयुग पत्रिका के संपादन कौन रहे थे। तो प्यारे बच्चों त्रैमासिक हो चाहे जनयुग हो, है ना, तो याद रखना है कि आलोचना त्रैमासिक हो चाहे प्यारे बच्चों जनयुग हो, इसके संपादन कौन रहे थे, तो आपको बताना है नामवर सिंह, ठीक है। प्रगीत और समाज के लेखक कौन है, नामवर सिंह ही है, ठीक है, यानी डी वाला ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। फटाफट कर लीजिए, चैप्टर वाइज है। अगला कि वाद विवाद संवाद के रचनाकार निम्नलिखित में से कौन सा है, वाद विवाद संवाद के रचनाकार कौन सा है। तो अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपसे बोला जाए प्यारे बच्चों कि प्रगीत और समाज किससे लिया गया है, अगर आपसे पूछा जाए कि प्रगीत और समाज किससे लिया गया है, तो आपको बताना है वाद विवाद और संवाद से लिया गया है। और वाद विवाद संवाद के लेखक कौन है, तो प्यारे बच्चों ये भी 2024 के ही एग्जाम में पूछा गया है कि वाद विवाद और संवाद के लेखक कौन है, तो ये प्यारे बच्चों कौन है, नामवर सिंह है, जिसको आपको ध्यान में रखना है। तो ये आप लोग हमेशा ध्यान में रखिएगा, वाद विवाद संवाद के लेखक नामवर सिंह। अगला जी कि नामवर सिंह के ललित निबंध का क्या नाम है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि 2023 के क्वेश्चन में पूछा गया था कि नामवर सिंह का अगर आपसे पूछा जाए कि ललित निबंध कौन सा है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों अगर आपसे पूछा जाए कि ललित निबंध कौन सा है नामवर सिंह का, तो याद रखना है क्या कि ललित निबंध कौन सा है, तो हमारा बकलम खुद, ठीक है। बकलम खुद क्या है, ये नामवर सिंह का ललित निबंध है, यानी ए वाला ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। अगला जी कि नामवर सिंह का आलोचनात्मक निबंध कौन सा है, आलोचनात्मक निबंध, ठीक है। तो आलोचनात्मक निबंध की बात करें तो नामवर सिंह का आलोचनात्मक निबंध कौन था, प्रगीत और समाज, ठीक है। प्रगीत क्या होता है, वो लिरिक्स होता है, ठीक है। यानी प्यारे बच्चों अगर आपसे बोला जाए कि नामवर सिंह का आलोचनात्मक निबंध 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 कौन सा है, तो आपको ध्यान में रखना है प्रगीत और समाज क्या है, वो निबंध है, ठीक है। जिसको लिखा किसने है, तो याद रखना है कि नामवर सिंह ने लिखा, यानी यहाँ पे डी वाला ऑप्शन सही आंसर होगा। अगला आ जाइए, अगर बात किया जाए ओ सदानीरा जगदीश चंद्र माथुर बातचीत के लेखक कौन है, बालकृष्ण भट्ट है। और याद रखना है कि अर्धनारीश्वर किसके लेखक है, मतलब अर्धनारीश्वर के लेखक कौन है, रामधारी सिंह दिनकर, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ जाएगी, चरम व्यक्तिकता ही परम सामाजिकता है, चरम व्यक्तिकता ही परम सामाजिकता है, यह पंक्ति किसका है, 2023 के को, मतलब एग्जाम में ये आया हुआ था। देखिए क्वेश्चन क्या है कि चरम व्यक्तिकता ही परम सामाजिकता है किस शीर्षक पाठ की है, तो प्यारे बच्चों ये भी किसका है, तो प्रगीत और समाज का है, जिसके लेखक कौन है, नामवर सिंह है। ये किस पाठ का है, ये प्यारे बच्चों की चरम सामाजिकता ही, प्यारे बच्चों क्या चरम व्यक्तिकता ही क्या है, परम सामाजिकता है, यह जो शीर्षक पाठ का है प्रगीत और समाज का है, जिसके लेखक कौन है, नामवर सिंह है, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन आज अगला है कि प्रगीत और समाज निबंध किस निबंध संग्रह से लिया गया है, सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आ सकता है, ध्यान में रखना है। सभी बच्चे आंसर देते चलिए कि प्रगीत और समाज निबंध किस निबंध संग्रह से लिया गया है, तो ये किससे लिया गया है, तो हमने क्या बताया, दूसरी परंपरा की खोज से नहीं, आलोचना यहाँ देखिए आलोचक के मुख से नहीं, आप बताएंगे क्या कहना ना होगा से नहीं, क्या वाद विवाद संवाद से लिया गया है कौन, तो प्यारे बच्चों आपको याद रख लेना है क्या, प्रगीत और समाज। प्रगीत और समाज किससे लिया गया है, वाद विवाद संवाद से, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ जाइए कि नामवर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था, तो इनका सबसे पहले याद रखना है कि इनका जो जन्म हुआ था वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ था, ठीक है। अगर आपसे बोला जाए कि नामवर सिंह का जन्म कब हुआ, तो याद रखना है सॉरी कहाँ पे हुआ था, तो इनका जो जन्म हुआ था आपको बताना है कि वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ था। तो यहाँ पे क्या करेंगे, कहाँ मारेंगे, जियानपुर वाराणसी उत्तर प्रदेश। <clears throat> कहाँ, जियानपुर। अगर यहाँ पे पूछा जाए गांव का नाम तो जियानपुर वाराणसी उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन के नामवर सिंह की कौन सी रचना है, आपको बताना है कि नामवर सिंह की रचना कौन सी है। तो देखिए पहला है अर्धनारीश्वर, जिसके लेखक कौन है, रामधारी सिंह दिनकर, ओ सदानीरा जगदीश चंद्र माथुर, तिरिच के लेखक उदय प्रकाश। तो बचा क्या, प्रगीत और समाज। प्रगीत और समाज के लेखक कौन है, नामवर सिंह है, यानी सी वाला ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आ जाए कि नामवर सिंह के गुरु कौन थे। नामवर सिंह गुरु मतलब नामवर सिंह किसे गुरु माना करते थे? तो प्यारे बच्चों याद रखना है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी जी को वो क्या करते थे? गुरु मानते थे, ठीक है। नामवर सिंह किसे गुरु मानते थे? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी को। तो यहाँ पे आंसर होगा रामचंद्र शुक्ल नहीं बाबू, किसे गुरु मानते थे? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी को ये गुरु मानते थे। कौन? तो नामवर सिंह, यानी बी वाला ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा, ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि नामवर सिंह ने बीए तथा प्यारे बच्चों यहाँ पे याद रखना है कि एमए है ना, माने आने मतलब इसका कहने का मतलब क्या होगा कि नामवर सिंह ने बैचलर ऑफ आर्ट चाहे प्यारे बच्चों मास्टर ऑफ आर्ट्स शिक्षक यानी एमए शिक्षा कहाँ से प्राप्त की, यानी बीए और एमए नामवर सिंह ने कहाँ से किया? तो बीए और एमए कहाँ से किया था? तो प्यारे बच्चों याद रखना है कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, याद रखना है। क्या हो जाएगा? जेएनयू जवाहरलाल नहीं प्यारे बच्चों, यहाँ पे क्या हो जाएगा? डीयू नहीं बाबू, क्या बीएचयू है ना, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से इन्होंने बीए और एमए किया था। तो ठीक है, याद रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन आ जाएगी, प्रगीत कैसा काव्य है? अगर आपसे बोलेगा प्रगीत, प्रगीत का मतलब क्या होता है? लिरिक्स। जैसे गानों में लिरिक्स होते हैं ना, इसी को बोला जाता है प्रगीत। और प्रगीत हमारा कैसा काव्य है? तो गीत काव्य है जी, नहीं काव्य है। और यहाँ पे आ जाइए कि आप देखिए आत्मपरक काव्य है, प्रबंध काव्य है। तो प्यारे बच्चों गीत क्या है? प्रगीत। प्रगीत कैसा काव्य है? तो प्रगीत क्या है? एगो प्रबंध काव्य है, याद रखना है। क्या है? प्रबंध काव्य है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। प्रगीत कैसा काव्य है? प्रबंध काव्य है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला आज कि यहाँ देखिए दुनिया को हाथ की तरह गर्म और सुंदर होना चाहिए, यानी यह किस कविता के कवि का अंश है? ये देखिए कितना महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, देखते हैं कौन सा बच्चा आंसर लगाता है। अगर आपसे बोला जाए कि दुनिया का जो हाथ होना, दुनिया को हाथ की तरह क्या गर्म और सुंदर होना चाहिए, यह किस कवि का कविता का अंश है? तो ये केदारनाथ का है, ठीक है। याद रखना है कि जो केदारनाथ सिंह थे इनके कविता का ये अंश है, केदारनाथ सिंह का कविता का अंश है, यानी ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगर आपसे पूछेगा कि दुनिया को हाथ की तरह गर्म और सुंदर होना चाहिए, यह किस कविता के कवि का अंश है, तो प्यारे बच्चों याद रखना है कि ये केदारनाथ का अंश है, यानी ए वाला ऑप्शन होगा, और कुछ नहीं, ए वाला ऑप्शन होगा। अगला आज कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के काव्य सिद्धांत का आदर्श कौन सा काव्य है? अगर आपसे बोला जाए कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के काव्य सिद्धांत का आदर्श कौन सा काव्य है, गीत काव्य है, मुक्ति काव्य है, प्रबंध काव्य है। तो प्यारे बच्चों पहले जो ये जो पहले क्या होते थे, पहले के जमाने में जितने भी थे, जयशंकर प्रसाद थे, चाहे चंद्र, यहाँ पे याद रखिएगा कौन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल है, चाहे कबीर दास है, ये लोग गीत काव्य लिखते थे और प्रबंध काव्य था। यानी कहने का मतलब ये है कि पहले की जो कविताएं होती थी बहुत ही लंबी लंबी हुआ करती थी, और जिसके बारे में लिखता मतलब लिखा जाता था कविता, उसके बारे में संक्षिप्त पूरा जानकारी हमको पूरा संपूर्ण जानकारी दिया जाता था। उससे क्या होता था, मानव में विकास भी होता था। लेकिन आजकल का जो लिरिक्स है यानी प्रगीत है, उससे कोई हम लोग उपेक्षा नहीं कर सकते, ठीक है। क्योंकि पहले के जमाने के जो गाने हुआ करते थे पाँच पाँच मिनट दस दस मिनट के गाने हुआ करते थे सात सात मिनट के, लेकिन अभी के गाने क्या हो गए, दो से तीन मिनट का। उसी प्रकार क्या है प्यारे बच्चों, जो प्रगीत है वो इनके बीच तो जगह बना लिया है, सभी लोगों में पॉपुलर हो गया, लेकिन कहने का मतलब नामवर सिंह का यह है पॉपुलर तो हो गया है, लेकिन आज तक उससे हमको ना कुछ सीखने को मिला है, ना हम उससे कुछ अपेक्षा रख सकते हैं कि उससे हम कुछ सीखेंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा रामचंद्र शुक्ल के काव्य सिद्धांत का आदर्श कौन काव्य है, तो प्यारे बच्चों याद रखना है कि प्रबंध काव्य है। कौन सा है? प्रबंध काव्य है, यानी क्या हो जाएगा गीत, यहाँ पे सी वाला ऑप्शन सही होगा। अब देखिए सहर्ष स्वीकार है कविता किसके रचयिता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सहर्ष स्वीकार है कविता के रचयिता कौन है? सहर्ष स्वीकार है, तो प्यारे बच्चों सहर्ष स्वीकार है नागार्जुन नहीं है, मुक्तिबोध है, गजानन माधव मुक्तिबोध, ध्यान में रखिएगा। सहर्ष स्वीकार है कविता के रचयिता कौन है? तो गजानन माधव मुक्तिबोध है। सहर्ष स्वीकार है कविता के रचयिता गजानन माधव मुक्तिबोध है, यह आपको ध्यान में रखना है। अगला आ जाएगी यहाँ देखिए सच्चे अर्थों में, यहाँ देखिए प्रति पर यहाँ पर देखिए प्रगीतात्मक का आधार क्या है, यानी कहने का मतलब सच्चे अर्थों में अगर आपसे बोल दिया जाए कि प्रगीतात्मक का अर्थ क्या होता है, है ना, यानी बोला जाए कि प्र, प्रगीतात्मक का जो अर्थ होगा यानी इसका आधार होगा क्या होगा, तो इसका आधार क्या होगा, समाज के साथ व्यक्ति नहीं, समाज के अलग व्यक्ति नहीं, समाज के विरुद्ध व्यक्ति। हाँ क्या हो जाएगा, प्रगीतात्मक का मतलब क्या होता है, समाज के विरुद्ध व्यक्ति, है ना। प्रगीतात्मक का मतलब क्या होता है, समाज के विरुद्ध व्यक्ति, यानी सी वाला ऑप्शन इसका सही आंसर होगा, आप ध्यान में रखिएगा। अगला आ जाइए, अगला क्वेश्चन है कि आलोचना त्रिमासिक के प्रधान संपादक, जो कि 2025 के लिए इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे आप लोग इंपॉर्टेंट इसको डाल लीजिएगा, ठीक है। अगर आपसे बोला जाए कि आलोचना त्रिमासिक के प्रधान संपादक कौन थे, तो आलोचना त्रिमासिक के प्रधान संपादक बालकृष्ण भट्ट ललित निबंध, यहाँ पे याद रखना है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी नहीं, नामवर सिंह हो जाएगा, ठीक है, नामवर सिंह। जयप्रकाश नारायण बाबू क्या यहाँ पे याद रखना है संपूर्ण क्रांति के लेखक है। अगला क्वेश्चन है कि बीसवीं सदी में प्रगीतात्मक का दूसरा यहाँ देखिए उन्मेष कैसा हुआ, यानी अगर आपसे बोला जाए बीसवीं सदी में प्रगीतात्मक का दूसरा उन्मेषण कैसे हुआ, तो प्यारे बच्चों संघर्ष के साथ नहीं, यहाँ पे रोमांटिक उत्थान के साथ हुआ। कैसे हुआ? रोमांटिक उत्थान के साथ हुआ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा चेला, बी वाला ऑप्शन इसका हंड्रेड परसेंट सही आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ जाए कि नामवर सिंह को कविता के नए प्रतिमान पे साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला, सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट है बाबू। साहित्य अकादमी पुरस्कार किस पे मिला था नामवर सिंह को, तो कविता के नए प्रतिमान, है ना, कविता के नए प्रतिमान पे 1971 में नामवर सिंह को क्या मिला था प्यारे बच्चों, याद कर लेना है, साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। यानी अगर आपसे बोला जा रहा है कि नामवर सिंह को कविता के नए प्रतिमान पर साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला था, तो ये प्यारे बच्चों मिला था 1971 में, जो कि आपको ध्यान में रखना है और बी वाला ऑप्शन ही सही करना है। अगला आ जाइए कि तन गए ऋण किसकी कविता है। अब पूछेगा तन गए ऋण किसकी कविता है, तो तन गए ऋण किसकी है? तो ये नागा अर्जुन की है। सहस्व स्वीकार है किसका है? तो ये मुक्तिबोध का है। सहस्व स्वीकार है मुक्तिबोध, गजानन माधव मुक्तिबोध। यहाँ पे क्या हो जाएगा? त्रिलोचन नहीं होगा, यहाँ पे निराला नहीं होगा, जयशंकर प्रसाद निराला, यहाँ पे निराला ये है ही नहीं। यानी कहने का मतलब क्या हो जाएगा कि नागा अर्जुन हो जाएगा। नागा अर्जुन हमारा क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। अगला आज कि नामवर सिंह 1970 में किस विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद पर प्रोफेसर के रूप में नियुक्त रहे? तो सुबह में ही हमने बताया था कि उन्नीस सौ प्यारे बच्चों सत्तर की बात है, किसका बात किया जा रहा है? तो 1970 की बात किया जा रहा है तो याद आ रहा है जोधपुर। 1970 में हमने आपको बताया था वृत्तांत में कि 1970 में जोधपुर, तो बनारस नहीं होगा, इलाहाबाद नहीं होगा, दिल्ली नहीं होगा, जोधपुर विश्वविद्यालय याद रखिएगा, जोधपुर है ना, जोधपुर, राजस्थान के जोधपुर। नामवर सिंह 1970 में किस विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के अध्यक्ष के पद पर प्रोफेसर के रूप में नियुक्त हुए थे? तो ये जोधपुर विश्वविद्यालय आपको राइट आंसर करना है। चलिए, दूसरी परंपरा की खोज पुस्तक किसकी रचना है? दूसरी परंपरा की खोज पुस्तक है ना, ये प्यारे बच्चों मोस्ट इंपोर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के लिए। जल्दी से जल्दी आप लोग राइट आंसर बता दीजिए। दूसरी परंपरा की खोज पुस्तक, तो प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा? नामवर सिंह हो जाएगा। दूसरी परंपरा की खोज पुस्तक नामवर सिंह, यानी प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा? राइट आंसर 21 का बी वाला ऑप्शन होगा। चलिए सही है, बहुत बढ़िया। अगला आ जाइए कि निम्नलिखित में से कौन सा परले की छाया के कवि हैं? बाबू किसे परले की छाया के कवि माना जाता है? तो परले की छाया के कवि कौन है? जयशंकर प्रसाद है। सुगनी साहू के परिवार से कौन संबंध रखते हैं? तो जयशंकर प्रसाद ही सुगनी साहू के परिवार से भी संबंध रखते हैं, ठीक है। अगर आपसे बोला जाए कि जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य क्या है तो कामायनी है, ठीक है। और ये लोग प्रबंध काव्य लिखते थे, जो काव्य होता था बहुत बड़ी बड़ी होती थी और इससे पढ़ने से क्या होता था कि हमारे जीवन में जानकारियां भी प्राप्त होती थी, ठीक है। तो ये लोग प्रबंध काव्य लिखते थे, ठीक है, याद रखिएगा। अगला कि तुलसीदास के रचयिता कौन है? यानी तुलसीदास, ये नहीं पूछा जा रहा कि तुलसीदास ने क्या लिखा, तुलसीदास के रचयिता कौन है? तो तुलसीदास के रचयिता कौन हो जाएंगे? तुलसीदास नहीं होंगे, याद रखने के सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तुलसीदास के रचयिता कौन है? तो निराला साहब है। कौन? तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला साहब, यानी बी वाला ऑप्शन इसका हंड्रेड परसेंट होगा। अगला क्वेश्चन आ जाए कि कविता के लिए प्रतिमान है ना, कविता के लिए नए प्रतिमान के लेखक कौन है? कविता के नए प्रतिमान के लेखक कौन है? तो प्यारे बच्चों इसका भी क्या हो जाएगा? नामवर सिंह। कविता के नए प्रतिमान पे ही ना मिला था प्यारे बच्चों साहित्य अकादमी, यानी डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा 1900 प्यारे बच्चों याद रखना है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, इकहत्तर में। अगला क्वेश्चन आ जाइए कि बाज की दाढ़ी में आदमी का खून लग चुका है। <laughs> ये देखिए क्वेश्चन क्या है कि बाज की दाढ़ी में आदमी का खून लग चुका है, यह किस कविता की पंक्ति है? अब बताना है कि बाज की दाढ़ी में आदमी का खून लग चुका है, यह किस कविता की पंक्ति है। तो प्यारे बच्चों चलिए बताते हैं, यह हिमालय का नहीं है, गरम हथेली का नहीं है, आह तुम्हारा यहाँ पे सौंदर्य नहीं है, तय हो यहाँ पे देखिए तय तो यही था, इसका है, है ना, यानी बाज की दाढ़ी में क्या, बाज की दाढ़ी में आदमी का खून लग चुका है, यह पंक्ति किसका है, तय तो यही था, है ना, यह आपको ध्यान में रखना है। अगला आज कि मैं तुम लोगों से दूर हूं किसकी कविता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं तुम लोगों से दूर हूं बाबू, मैं तुम लोगों से दूर हूं किसका है, तो ये गजानन माधव मुक्तिबोध का है। मैं तुम लोगों से दूर हूं किसकी कविता है, तो बाबू गजानन माधव मुक्तिबोध। एक एक क्वेश्चन को पढ़ना है बाबू, ध्यान में रखना है। एक बार आप लोग फटाफट से बताइए, मजा आ रहा है, थोड़ा सा तेजी में करेंगे क्योंकि चैप्टर वाइज है तो इसमें टाइम वेस्ट करने की कोई आवश्यकता नहीं है। चलिए अगला है कि नामवर सिंह का जन्म कब हुआ, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे बोला जाएगा कि नामवर सिंह का जन्म प्यारे बच्चों कब हुआ था, तो नामवर सिंह के जन्म की बात की है तो 28 जुलाई 1927 को हुआ था। पहला ऑप्शन सही, 20 वाला गलत, 27 वाला गलत, 22 वाला गलत, यानी ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला कि कौन सी पुस्तक नामवर सिंह की है, यानी कौन सी पुस्तक नामवर सिंह की है, तो नामवर सिंह की पुस्तक कौन सी है, तो प्यारे बच्चों कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पे याद रखना है नामवर सिंह का पीली छतरी वाली लड़की नहीं, ना आने वाला कल, बाबू अंतराल नहीं, पृथ्वीराज रासो की भाषा। पृथ्वीराज रासो की भाषा कौन सी है, तो यहाँ पे याद रखना है कि नामवर सिंह का है, बी वाला ऑप्शन सही। अगला क्वेश्चन की कामायनी के कवि कौन है, तो प्यारे बच्चों ये कामायनी किसका है, तो ये जयशंकर प्रसाद का है। और जयशंकर प्रसाद का क्या है, महाकाव्य है कामायनी। और तुमुल कोलाहल कला किससे लिया गया है, इसी कामायनी से लिया गया है। तो अगर आपसे बोला जाए कामायनी के कवि कौन है, तो प्यारे बच्चों कौन है, जयशंकर प्रसाद क्या है, कामायनी के कवि है, यानी बी वाला ऑप्शन सही। अगला क्वेश्चन आ जाए कि राम की शक्ति पूजा किसकी कविता है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि राम की अगर आपसे पूछा जाए कि शक्ति पूजा किसकी कविता है, तो बता दीजिए पंत की है, समुद्रानंदन पंत नहीं, रामधारी सिंह दिनकर का, महादेवी वर्मा का भी नहीं है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, निराला का हो जाएगा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का है। तो डी वाला ऑप्शन होगा कि राम की शक्ति पूजा। अगर आपसे पूछा जाए कि राम की शक्ति पूजा किसकी कविता है, तो राम की शक्ति पूजा किसका है, निराला का है। डी वाला ऑप्शन हमारा सही आंसर हो जाएगा, ध्यान में रखिएगा। बहुत बढ़िया, सभी का आ रहा है। अगला क्वेश्चन आ जाएगी प्रगीत और समाज के लेखक कौन है, ये देखिए कितनी बार आया हुआ है। प्रगीत, प्रगीत का मतलब क्या बाबू, लिरिक्स, और समाज के लेखक कौन है, तो याद रख लेना है नामवर सिंह। प्रगीत और समाज के लेखक नामवर सिंह, नामवर सिंह है ना, यहाँ पे सी वाला ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। अगला आज ये अगला है कि नामवर सिंह द्वारा लिखित प्रगीत और समाज क्या है, तो हमने क्या बताया कि प्रगीत और समाज क्या है, एगो निबंध है। शुरू में ही बताया था प्रगीत और समाज क्या है, एगो निबंध है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रगीत और समाज क्या हो जाएगा, एगो निबंध हो जाएगा। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन सही कर लीजिएगा। अगला आज ये अगला आपके सामने है कि नामवर सिंह को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, तो नामवर सिंह को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस कृति पे मिला था, तो कविता के नए प्रतिमान। याद रखिएगा कविता के नए प्रतिमान पे साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। तो कविता के नए प्रतिमान कहाँ पे है, तो बाबू यहाँ पे याद रखना है कि ए वाला ऑप्शन है, तो ए वाला ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि नामवर सिंह का प्रधान संपादक थे, यानी नामवर सिंह किसके संपादन थे, तो हमने क्या बताया कि प्यारे बच्चों अगर आपसे पूछेगा प्रधान संपादक तो आलोचना त्रैमासिक, यहाँ पे याद रखना है आलोचना त्रैमासिक कब? उन्नीस सौ सड़सठ, याद रखिएगा थ्योरी में बताए थे कब? उन्नीस सौ सड़सठ, ठीक है, आलोचना त्रैमासिक का। अगला कि ओम प्रकाश ने, यहाँ पे ओम प्रकाश ने किस नाटकशीलता का स्थापना की, है ना। जो ओम प्रकाश थे, ओम प्रकाश अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सा नाटकशीलता का स्थापना किया, तो प्यारे बच्चों किसका किया था, तो ये मेघदूतम, है ना, मेघदूत या मेघदूतम भी कहीं कहीं लिखा आता है, मेघदूतम का किया। अगला क्वेश्चन कि लिरिक का पर्याय क्या है, तो लिरिक किसका पर्याय है, तो ये प्यारे बच्चों याद रखना है कि प्रगीत का है। प्रगीत का मतलब क्या होता है, तो बाबू लिरिक्स होता है। लिरिक्स, लिरिक्स का मतलब क्या होता है, प्रगीत। हमने क्या बताया कि प्रगीत का मतलब ही होता है लिरिक्स, है ना, इसे हम गाया जाता है, लिरिक्स को गाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ जाइए कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल को किसकी शिकायत रहती थी, तो जो रामचंद्र शुक्ल थे ये प्यारे बच्चों प्रबंध काव्य थे, है ना, प्रबंध लिखते थे आप लोग। इनकी जो कविताएं होती थी लंबी लंबी होती थी, इनसे कुछ सीखने को मिलता था। तो प्यारे बच्चे इनको किससे, मतलब इनको किससे शिकायत रहती थी, तो मुक्तिबोध की कविताओं से नहीं, इनको आधुनिक कविताओं से शिकायत रहती थी। इनको किससे, आधुनिक कविताओं से शिकायत रहती थी, यानी बी वाला ऑप्शन हो जाएगा, लिरिक्स से नहीं, प्रबंध से नहीं, आधुनिक कविताओं से शिकायत रहती थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ जाइए कि दूसरी परंपरा की खोज पुस्तक किसने लिखा, तो दूसरी परंपरा की खोज पुस्तक अगर आपसे बात किया जाए तो दूसरी परंपरा की खोज पुस्तक हो जाएंगे नामवर सिंह। नामवर सिंह क्या हो जाएगा, दूसरी परंपरा की खोज पुस्तक। अगला क्वेश्चन कि नामवर सिंह का जन्म स्थान कहाँ है, तो बाबू नामवर सिंह का जन्म स्थान हमने क्या बताया कि बनारस उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बनारस का मतलब क्या, वाराणसी, ठीक है, याद क्या करना है, वाराणसी उत्तर प्रदेश, यानी बी वाला ऑप्शन सही। अगला कि नामवर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था, तो नामवर सिंह का जन्म तो प्यारे बच्चों सब वाराणसी उत्तर प्रदेश है, लेकिन गांव कौन सा था प्यारे बच्चों, कौन सा था, जियानपुर। बाबू बताए थे ना, जियानपुर वाराणसी उत्तर प्रदेश। अगर आप इसका थ्योरी नहीं किए हैं, सारांश नहीं किए हैं, सुबह वाला क्लास कर लीजिएगा ताकि आपको समझ में भी आएगा और मजा भी आएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ जाए कि प्रगीत और समाज शीर्षक पाठ के अनुसार आचार्य रामचंद्र शुक्ल को काव्य सिद्धांत के आदर्श आदर्श क्या थे, तो प्यारे बच्चों जहां पे भी लिखे ना, यहाँ पे आचार्य रामचंद्र शुक्ल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या थे, तो प्यारे बच्चों आपको प्रबंध काव्य मारना है, ठीक है। किसके थे, तो प्रबंध काव्य के। अगर सूरदास बोले तो गीत काव्य, ठीक है, सूरदास बोले तो गीत काव्य। अगर आपसे बोले मलिक मोहम्मद जायसी तो सूफी काव्य। अगर आपसे बोले कि सूरदास तो ये क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों। और अगर बात किया जाए किसका, तो अगर बात किया जाए कि तुलसीदास का, तो ये भक्ति काव्य थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आज ही कि नामवर सिंह के पिता का नाम क्या था, तो नामवर सिंह के पिता का नाम क्या था, तो प्यारे बच्चों नगर सिंह था, जो पेशे से क्या थे, पेशे से एक शिक्षक थे, है ना, पेशे से एक शिक्षक थे। इनकी माता का नाम क्या था, बागेश्वरी देवी था, ये भी हम आपको पढ़ाए हैं।
कौन यहाँ आप देखिए गीत काव्य है। अगर आपको बताना है कि कौन सा गीत काव्य है, प्यारे बच्चों गीत काव्य है तो परगीत यहाँ पे नहीं है गीत काव्य। अगर आपसे बोला जाए आधुनिक कविताएं गीत काव्य नहीं है, सूर सागर के जितने भी है ये क्या है, गीत काव्य है, यानी सी वाला ऑप्शन होगा तिरालीस का। गीत काव्य यानी सूरदास के जितने भी है प्यारे बच्चों ये क्या है, गीत काव्य है, जिसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, है ना, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए अगला यहाँ पे आ जाइए कि नामवर सिंह पेशे से क्या रहे, है ना, नामवर सिंह पेशे से क्या रहे, तो एक हिंदी क्या थे प्यारे बच्चों, हिंदी प्रधानाध्यापक थे, है ना, है ना, प्रधाना यहाँ पे याद रखिएगा प्राध्यापक थे, यानी हिंदी का थे। अरे इंग्लिश बोल मार रहे हैं हिंदी या इंग्लिश पे टिक लगा रहे हैं, यानी क्या थे, हिंदी के प्राध्यापक थे, यानी क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला, किस पर समाज का दबाव तीव्रता से महसूस किया जा रहा है, तो किस पे, तो प्यारे बच्चों आपको ध्यान में रखना है किस पे, तो महिलाओं पे नहीं, छात्र छात्राओं पे, कहानी पे नहीं, कविताओं पे। कविताओं पे क्या हो रहा है प्यारे बच्चों, समाज का दबाव तीव्रता से महसूस किया जा रहा है। लोग बोल रहे हैं कि इतना बड़ा बड़ा कविता हम नहीं सुनेंगे, लिरिक्स ही सुनेंगे, ठीक है। यहाँ पे आज ये अगला कि किसमें मानव जीवन का एक पूर्ण दृश्य दर्शाता है, तो प्यारे बच्चों मानव जीवन का एक पूर्ण दृश्य किसमें दर्शाएगा, तो प्रबंध काव्य में। हमने बताया ना रामचंद्र शुक्ल क्या थे, प्रबंध काव्य भी थे, है ना, यानी किसमें मानव जीवन का एक पूर्ण दर्शाया गया है ना, तो ये किसमें दर्शाया गया, प्रबंध काव्य में। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे आज का क्लास यहीं पे समाप्त होता है और ये चैप्टर वाइज था इसलिए इतना तेजी से करके निकल गए। बाकी बारिश का इतना मौसम है कि प्यारे बच्चों लाइट का थोड़ा सा दिक्कत है, इसलिए ये रिकॉर्डेड क्लास चला, ठीक है, बारिश की दिक्कत के कारण ही इतना तेजी से चला और रिकॉर्डेड क्लास चला। तो आप लोग एक बार लाइक कर दीजिएगा और आप लोग क्या कीजिएगा, वीडियो को शेयर और जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसी अगली क्लास में, आप लोग अपना ध्यान रखिए, मन लगा कि प्यारे बच्चों पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.